नवश्कार ये आकाश्वाणी है अभी आप मुरी शोवा से समाचार सुनेंगे पहले मुख्य समाचार प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी ने कहां भारत में भरष्ट चार जाती वाद और संप्रदाईता के लिए कोई स्थान नहीं होगा इसरो ने अपने सोल मिशन आदिते L1 की पहली कक्छा पार करने की प्रक्रिया सफलता पूर्वक संपन्न की इसरो 22 सितंबर को चंदरियान 3 के रो और प्रग्यान को पुना सक्रिया करेगा फिलहाल इसे चंदरमा की सतह पर अपने सभी कारे पूरा करने के बाद नश्क्रिया किया भारत ने ओमान में F.I.H. पुरुस हौकी 5S विश्वकप 2024 के लिए क्वालिफाई किया अब समाचार विस्तार से प्रधानमंदरी नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत 2047 तक एक विक्सित देश बन जाएगा और देश में प्रहष्ट चार जातिवात और संप्रदाइकता का कोई स्थान नहीं होगा अनुने यह बाद नई दिली में आई जित हो रहे G20 शिकर सम्मेलन से ठीक पहले आज एक समाचार एजनसी से बाचीत में कहीं श्री मोदी ने कहां कि G20 शिकर सम्मेलन में भारत के विचारों और दृष्टिकोंड को दुन्या भविश्य की एक रूप रेखा के रूप में देख रही है उन्होंने कहां कि अलग-अलग विश्यों से जुड़े G20 देशों के मंत्री स्तरिय समुह के निरणे दुनिया के भविश्य के लिए निरणायक सिद्ध होंगे प्रधान मंत्री ने कहां कि भारत का दृष्टिकोंड एक विचार मात्र नहीं है बलकि G20 की भारत की अधिक्षिता के कई सकारात्मक परिडाम सामने आ रहे हैं उन्होंने कहां कि वसुदेव कुटुम्बं G20 की विशे वस्तू रही है और यह केवल एक नारा नहीं है बलकि यह हमारे सांस्कृतिक मूल्यों का एक व्यापक दर्शन है प्रधानमंद्रे ने कहां कि G20 में आफरीका भारत के लिए सरवत्च प्राथ मिकता है उन्होंने कहां कि सभी पक्छो को सुने बिना कोई भी योजना सफल नहीं हो सकती श्री मोदी ने कहां कि भारत में एक दशक से भी कम समय में दुनिया की पांच सबसे बड़ी अर्थवरस्ता वाले देशों में अपनी जगह बनाई है और जल्द ही भारत दुनिया की तीन सबसे बड़ी अर्थवरस्ता वाले देशों में शामिल हो जाएगा उन्होंने कहा कि विबिन्न छेत्र में चल रहे संगर्सों का एक मात्र समाधान बादचीत और कुटनीती ही है श्री मोधी ने कहा कि G20 की अधियक्षिता से इतर रहकर भी भारत विश्व शांती के लिए हर प्रयास को समर्थन देता रहेगा भारते अंतर रिक्ष अनिसंधान संगठन इस्रों ने देश के पहले सोर मिसन आदिते L1 को प्रिथिवी की कक्छा में सफलता पूर्वक स्थापित कर दिया है इस्रों ने एक टूइट में कहा कि अब इस यान की प्रिथिवी से नियुन्तम दूरी 245 किलो मीटर और अधिक्तम दूरी 22469 किलो मीटर है इस्रों ने कहा है कि यह उपग्रह अच्छी स्थती में है और सामान्य तरीके से काम कर रहा है आधिते एलवान की उचाई 5 सितंबर को दो पहर तीन बजे के आसपास एक बार फिर बढ़ाई जाएगी प्रिथिवी की कक्छा में इस उपग्रह की उचाई 4 बार बढ़ाई जानी है इसके बाद 125 दिन में यह उपग्रह के 15 लाग किनोमीटर दूर एलवान पॉइंट पहुँचने की संभवना है आधिते एलवान मिशन से सूर्य की बाहरी परत कोरोना और सोरपवन के संबंध में जानकारी मिल सकेगी इसे कल सफलता पूरवक प्रक्षेपित किया गया था चंद्रमा पर 14 दिन तक सूर्य का प्रकास उपलब्ध नहीं होने तक भारतिया अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इस्ट्रो ने सोर उर्जा से चलने वाली प्रग्यान रोवर के पैलोट को फिलहाल नश्क्रिया कर दिया है और यह चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित है इस्ट्रो ने ट्वीट में बताया कि APXS All Lives पैलोट को बुझा दिया गया है और चंद्रयान थ्री का रोवर फिलहाल निश्क्रिया कर दिया गया है रोवर पर बैटरी पूरी तरह से चार्ज है और चंद्रमा पर 22 सितंबर को अगले सूर्य दे होने पर इसे प्रकाश मिलने रगेगा रिसीवर को चालू रखा गया है इश्रो ने कहां कि अन्य कारियों के लिए प्रग्यान रोवर को फिर से सफलता पूर्वक सक्रिया करने के आशा है यदि ऐसा नहीं हो सका तो रोवर हमेशा के लिए चंद्रमा की सतह पर रहेगा कॉंग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने केंदर सरकार द्वारा एक राष्ट्र एक चुनाओ के मुद्दे पर विचार के लिए गठित आठ सदसे समीती ने शामिल होने से इनकार कर दिया है ग्रमंत्री अमिच्शा को लिखे पत्र में भी स्री चोधरी ने आरोप लगाया कि आठ सदसे समीती एक धोखा है और समीती के संधर्प की शर्ते उसके निसकरशों की गैरंटी देने के लिए तयार की गई है उन्होंने दावा किया कि आम चुनॉप से कुछ महीने पहले देश पर विचार थोपने का अचानक प्रयास किया जा रहा है उन्होंने सरकार की मंद्शा पर सवाल उठाएं वर्स 2023 का दूसरा नौसेना कमांडर सम्मेलन कल से नई दिली में शुरू हो रहा है वर्स में दो बार आया जित किये जाने वाले इस सर्वच सम्मेलन में नौसेना कमांडर महत्वपूरण नीतिगत निर्णेयों पर विचार करेंगे तीन दिन के इस समयलन के दौरान नौसेना के वरिष्ट अधिकारी पिछले छह महिने के दौरान की गई संचालन, समाज समान, उपकरण, प्रक्षेपन, प्रशिक्षन और प्रशासनिक गतिवीधियों की समिक्षा करेंगे कमांडर्स नौसेना के विभिन परियोजनाओं की समिक्षा भी करेंगे प्रमुक रक्षा अधियक्ष जनरल मनोज पांडे ने जमू कश्मीर के राजोरी सेक्टर के न्यंतरन रेखा से लगे अग्रिम छेतर में सुरक्षा और संचालन तयारियों की समिक्षा की आका अश्वाने के जमू समवाताता ने बताया है कि जनरल आफिसर कमांडिंग इनचीफ और उत्तरी कमांड के लेटनन जनरल उपेंदर द्रवेदी सहिद सेना के वरिष्ट अधिकारियों ने प्रमुक रक्षा अधिक्ष जनरल मनोज पांडे को पाकिस्तान के साथ नियंतरण रेखा की मोजूदा स्थती संचालन तयारियों और आतंगवादियों द्वारा घुसपेट के प्रयासों की जानकारी दी प्रमुक रक्षा अधिक्ष को बताया गया की सजक्स सैनिकों ने घुसपेट की ज्यादा तर प्रयासों को ना काम किया है प्रमुक रक्षा अधिक्ष जनरल ने नियंतरण रेखा पर प्रभावी संचालन तयारियों की सरहना की भारत के मुखे नयाधिश धननजय यश्वंद चंद्रचूर ने कहा है कि कानून के शासन से ही देश में ववस्ता बनी हुई है वे कल मज़ुराम की राजधानी आजवाल में गोहाती उच नयाधिकी आजवाल पीट के नए भावन के उद्गाटन आउसर पर बोल रहे थे उन्हें ने कहा कि नयाले विवादों के शांती पूरण समाधान के पक्षधर है नयायमूर्थी चंद्रचूर ने कहा कि हमारी लोगतांत्रिक संस्थाओं ने हिंसा के संस्कृती की जगह परसपर बारचीत शहीस नूता आपसी समझ तथा मानुव कल्यान और खुशाली की साचा संस्कृती को बढ़ावा दिया है मुख्य नायदीज ने कहा कि पूरवत्रचेतर के अधिवक्ताओं को गुड़ता पूरण नयायक शिक्षा की कमी परियाप संख्या में परिवहन का नहीं होना तथा नयायलेव के लिए समीती आधारभुत संद्रचनाओं जैसी समस कि पहशान कर उन्हें दूर करने के प्रयास होने चाहिए इस अफसार पर मिजराम के मुख्य मंतरी जोराम थांगा केंदर विधी और नयायर राज्य मंतरी अरजुन राम मेखवाल और मिजराम के कई वरिष्ट अतिकारियों पस्तित थे नोबेल फांडिशन ने स्टोक हम में इस साल के पुरिसकार समारो में रूस बैलरूस और इरान को आमंतरीत करने के लिए अतियधिक आलोचना वाले फैसले को पलट दिया है पिछले साल यूकरेन पर रूस के हमले के बाद रूस और उसके सहियोगी बैला रूस को आमंतरीत नहीं किया गया था जबकि एरान को उसके मानवधिकार रिकॉर्ड के कारण बाहर रखा गया था पुरसकार समारो 10 से दिसंबर को स्टाख हां में आजित किया जाता है इस फंड की स्थापना करने वाले वैक्ति आल्फरेड नॉबेल की मृत्यु की साल गिरा है देश में इस वर्स अगस्त के महीने में 162 मिलिमीटर वर्षा हुई है जो अगस्त के महीने में होने वाली औसत वर्षा से कम है मौसम विभाग के अनुसार इस वर्स हिमाचल प्रदेश उत्राखन असम मेगाले पश्चुम बंगाल के हिमालई छेत्रों सिक्कीम बिहार औरिस्सा और पूर्वी मध्य प्रदेश में काफी अधिक वर्षा हुई है मौसम विभाग ने सितंबर महीने में सामान्य वर्षा का अनुमान वैक्ट किया है इस महीने देश के कई उत्र पूर्वी इलाकों पूर्वी भारत हिमाले से सटे छेत्रों और पूर्व मध्यों तथा दक्षणी प्राइद दीपों में सामान्य से थोड़ी अधिक वर्षा की संभावना है देश के बाकी हिस्सों में वर्षा सामान्य से कम होगी इसी के साथ समाचार बुलिटिन समाथ्वा नमस्कार